है एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं ग्रीष्मा एक बार फिर स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो आज हम फिर से एक नई रेसिपी लेकर आ गए हैं। रेसिपी मीन्स स्नैक्स की है, मतलब इवनिंग टाइम में आप उसको टाइम पास के लिए खा सकते हो। तो कॉर्न की रेसिपी है, Sweet Corn की, तीखी खट्टी चटपटी Sweet Corn. तो हम उसको Sweet Corn चाट भी बोल सकते हैं। तो मैं जा रही थी बनाने उसको, तो एक बार फिर से आपके साथ में शेयर करने आ गई। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ मेरी रेसिपी पसंद आएगी तो like share एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या है, कैसे है। ये हमने Sweet Corn ले लिया है। Sweet Corn मैंने बॉईल करके यहाँ पे रख लिया है। पहले हमको Sweet Corn लेना है। यहाँ पे मैंने फ्रोज़न Sweet Corn लिया है, उसको मैंने सॉल्ट डाल के थोड़ा सा बॉईल कर लिया है। फिर उसके बाद मैंने बारीक कुकम्बर काट लिया है। यहाँ पे ये अनियन है, बारीक बारीक काट लिया है। और ये टमाटर है, ये धनिया पत्ती है, ये रेड चिली है, सॉरी ग्रीन चिली है, ये लेमन जूस है। चाट मसाला थोड़ा सा लिया है, थोड़ा सा मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, थोड़ा सा मैंने काला नमक लिया है। और ये है मेरा चिली फ्लेक्स। और थोड़ा सा मतलब डालने के लिए उसमें ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, यानी कि काली मिर्च पाउडर। तो ये सब मैंने चीज़ें रख ली हैं और उसको रोस्ट करने के लिए थोड़ा सा मैंने बटर भी ले लिया है। ये पैन में मैंने एक चम्मच के करीब बटर डाल दिया था और थोड़ा सा बटर मेल्ट हो गया है। फिर उसके बाद हमने उसमें थोड़ी सी हींग डाल दी है। यहाँ पे मेरे पास कड़ी पत्ता नहीं था, अगर आपके पास कड़ी पत्ता है तो चार पांच पत्ते वो भी आप डाल सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। फिर मैंने जो Sweet Corn बॉईल करके रखा था वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। Sweet Corn फ्रोज़न, या आपके पास अगर फ्रोज़न नहीं है तो आप फ्रेश कॉर्न भी ले सकते हैं, लेकिन उसको सॉल्ट डाल के पहले आप थोड़ा बॉईल कर लें। वो मैंने कर लिया था, आपको दिखाया नहीं है। तो फिर इसको अच्छी तरह से मैं भून रही हूँ, थोड़ा सा उसका फ्लेवर आ जाए इसमें। ये देखिए हमारा कॉर्न अच्छे से हो गया है रोस्ट करके। अब इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे, बड़े से थोड़ा बर्तन में, क्योंकि हमको सारी चीज़ें इसमें मिक्स करनी है, इसलिए थोड़ा उसके लिए बड़ा ही बर्तन हम लेंगे। तो उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं, जो भी चीज़ें हमने कट करके रखी हैं इसमें डालने के लिए, तो हम वो डालना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मैंने इसमें बारीक कटा हुआ अपना प्याज डाल दिया है। ये देखिए हमने का, काकड़ी इसमें उसके बाद ऐड कर दी। उसके बाद हमने जो टमाटर काट के रखे थे हम अब उसको डाल रहे हैं।
धनिया पत्ता या धनिया पत्ता हमने डाल दिया। फिर हमने जो बारीक मिर्ची काट के रखी थी, ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अगर आप स्किप करना चाहें तो मिर्ची स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद मैंने चाट मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, ये थोड़ा सा मैंने काला नमक उसमें डाल दिया है। उसके बाद मैंने लेमन जूस डाल दिया है, एक चम्मच के करीब डाला था। इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स चिली फ्लेक्स, नमक, ये सब तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो, आप कितना कम ज़्यादा खाते हो, ज़्यादा स्पाइसी रखना चाहते हो। इसलिए मैंने इसकी क्वांटिटी नहीं बताई है कि कितना किसमें डालना है, ये अपने पे डिपेंड करता है कि आप कितना तीखा खा रहे हो। तो सारी चीज़ें डाल के ये देखो हमने अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है। तो हमारी रेसिपी हो गई है रेडी सर्व करने के लिए, खाने के लिए। तो ये झटपट बन जाती है, इसमें कोई टाइम नहीं लगता और ना इसमें ज़्यादा चीज़ें लगती हैं, और ये झट से दो से तीन मिनट के अंदर रेडी हो जाती है। तो ये देखिए हमारी रेसिपी तैयार है। एंजॉय कीजिए आप भी, मैं भी। तब तक के लिए बाय बाय।